नर्मदा नदी, जिसे स्थानीय रूप से कहीं कहीं रेवा नदी भी कहा जाता है, भारत की पांचवी पश्चिम दिशा में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। यह मध्य प्रदेश राज्य की भी सबसे बड़ी नदी है। नर्मदा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में बहती है। इसे अपने जीवनदायी महत्व के लिए मध्य प्रदेश और गुजरात की जीवन रेखा भी कहा जाता है। नर्मदा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में विंध्याचल और सतपुड़ा पर्वत श्रेणियों के पूर्वी संधिस्थल पर स्थित अमरकंटक में नर्मदा कुंड से हुआ है। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से गुजरने के बाद नर्मदा पहले गुजरात के उपजाऊ नर्मदा जिले और फिर भरूच जिले में प्रवेश करती है। यह भरूच शहर के पास 20 किमी दूर उपजाऊ मुख्त्रिकोना के पास खंभात की खाड़ी में प्रवेश करती है। नर्मदा नदी का उपयोग सिंचाई और परिवहन के लिए किया जाता है। सरदार सरोवर बांध परियोजना का निर्माण नर्मदा जिले में केवड़िया कॉलोनी के निकट किया गया है। बांध की ऊंचाई 138.68 मीटर है। 121 मीटर तक इस बांध के निर्माण से गुजरात के लोगों का सपना साकार हुआ है। इस योजना के माध्यम से सौराष्ट्र, कच्छ और उत्तर गुजरात तक नर्मदा का पानी पहुंचाया जा रहा है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और राजस्थान को भी पानी और बिजली मुहैया कराई जाएगी। श्री आदि शंकराचार्य ने नर्मदा नदी के तट पर अपने गुरु गोविंद भगवत्पाद से मुलाकात की और दीक्षा ली। चालुक्य राजा पुलकेशी द्वितीय ने नर्मदा नदी के तट पर सम्राट हर्षवर्धन को हराया था। नर्मदा विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है जिसकी परिक्रमा की जाती है। नर्मदा नदी की सबसे पवित्र पूजा है नर्मदा नदी की परिक्रमा, जिसमें तीर्थयात्री समुद्र से चलकर नर्मदा के एक किनारे तक पहुंचते हैं और नर्मदा के मुहाने के चारों ओर घूमते हुए दूसरे किनारे पर समुद्र तक आते हैं। इस यात्रा में लगभग एक से दो साल लग जाते हैं।